इरान समर्थित प्रॉक्सी गुटों से घिरे इस्राइल पर हरवक्त हमले का खत्रा मन्रा रहा है लिबनान के हिजबुल्ला से लेकर यमन के हूती तक अपने खतरनाक हतियारों से इस्राइल पर हमलावर है बीते दिनों इरान ने भी करीब 200 बैलिस्टिक मिसाइले दाग कर मिडिल इस्ट में हल्चल बढ़ा दी थी इससे बौकलाए इसराइल ने इरान को करारा जवाब देने की धम की दी थी दावा है कि इसराइल गुपचुप तरीके से इरान पर बड़ा पलटवार करने की तयारी कर रहा है इसी गड़ी में अमारिका भी सीधी तोर पर मदद करने के लिए कूद पड़ा है इसराइल और हिजबुला में बढ़ते संगर्ष के बीच अमेरिका ने अडवांस अंटी मिसाल सेक्योरिटी सिस्टम थाड देने का फैसला लिया माना जा रहा है कि इरान के हालिया मिसाल हमलों और इलाके में बड़ते तनाव के जवाब में ये कदम उठाया गया है थार्ट सिस्टम इसराइल की एयर डिफेंस सिस्टम को और मजबूत करने के इरादे से तैनाद किया जाएगा अमेरीके मदद से इरान और उसके प्रॉक्सी गुटों के बैलिस्टिक मिसाइल हमलों को रूखा जा सकेगा यह एलान पेंटागन के प्रवक्ता मेजर जनरल पैट राइडर ने किया है जहां इसराइल के पास पहले से ही एक से बढ़कर एक एयर डिफेंस सिस्टम है तो सवाल उठता है क्याकि इसराइल को अमेरीके मिसाइल डिफेंस सिस्टम की जरूरत क्यों महसूस हुई है तो बतादे कि एरान और उसके सहयोगी गुट अब हाइपर्जोनिक मिसालों से इसराइल पर हमला बूल रहे हैं ऐसे में थाड की तैनाती इसराइले डिफेंस को अतिरिक्त सुरक्षा देने का काम करेगी इसे इसराइल में होने वाले नुकसान में भी कमी आने की उम्मीद जताई गई है आएज जानते हैं कि ये थाड क्या है और इसकी ताकत क्या है थाड बेहद अडवांस डिफेंस सिस्टम है इसे कम दूरी से लम्बी दूरी तक की डालिस्टिक मिसाइलों का सामना करने के लिए बनाया गया है ये एक ऐसा सिस्टम है जो वाईू मंडल के अंदर और बाहर दोनों जगह टारगेट रूपने में सक्षम होता है यह डेफेंस सिस्टम आस्मान से आती मिसाइल को हवा में ही खत्म कर देता है इसमें एक मिसाइल का वजन 900 किलोग्राम होता है बीव दश्मलब 3 फीट लंबे मिसाइल का व्यास 15 इंच होता है यह 10,000 किलोमेटर प्रती घंटा के रफ़तार से दुश्मन टार्गेट की तरफ बढ़ती है इसमें कोई विस्फोटक वारहेट नहीं होता इसमें इतने पावरफुल रडार लगे हैं कि वो 3000 किलोमेटर तक की दूरी के खत्रों का पता लगा कर इंटरसेट कर सकता है प्रतिक थार्ड बैटरी में 6 माउंटेड लॉंचर होते हैं और लॉंचर में 8 इंटरसेप्टर लगाये जा सकते हैं इसमें रडार और रेडियो करन भी शामिल होते हैं प्रतिक लॉंचर को रीलोड करने में करीब आदा घंटे का वक्त लगता है एक थार्ड सिस्टम को आपरेट करने के लिए पिच्यानवे अमेरिकी जवानों की ज़रूरत होती है ऐसे मिसाफ़े कि अमेरिका के थार्ड सिस्टम की तैनाती इरान और उसके प्रॉक्सिबूटों के लिए सक्त संदेश है इसराइल के खिलाव किसी भी आगे किसे निवरिद्धी के गंभीर परिणाम हो सकते हैं जहां खुद अमेरिका भी इसराइल का साथ देने के लिए सीधे तोर पर उतर सकता है पर तलबै के अमेरिका इसराइल की रक्षा में ना सिर्फ उसकी मदद कर रहा है बलके इलाके में अपनी मौजूद की बढ़ा कर राजनितिक बढ़त भी हासिल कर रहा है